हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं सेक्सालोजिस्ट हिप्नोथेरेपिस्ट डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट एनलपी ट्रेनर रोग कोछ हूं मैं आपको बताने वाला हूं धूम्रपान और तंबाकु का जो व्यसन है उसके बारे में लोग काफी मात्रा में तंब को यहां रखना अंदर गाल के नीचे या सिग्रेट स्मोकिंग करना या बीडी कुछ कुछ ऐसे लोग भी कली मेरे पास में लड़का आयता हो दो पैकेड मतलब 20 सिग्रेट कम से कम रोश्की लेता है 15 रुपी की एक सिग्रेट है कुछ भी थोड़ा सा रेसलेस हो गया कि ज को मालू मैं चाणे 10 जादा मात्रासी पीने से लंका प loafee ये जो हम प्रौaltet का यह जो इढ़ा कैंसर हो सकता है लंका कैंसर हो सकता हो आएँ मालू मैं उसको और तब ही बोलता कि मैं छोड़ने हैं तंभा Deutsch आ साएं के मालू में की तंभा को आने से गाल के अंदर मुल रोव cancer हो सकता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में ये लोग cancer की शिकार हो सकते है मगर जैसा मैं हरदम बोलता हूँ कि knowing doesn't make any difference मालूम होके कुछ फायदा होता नहीं है सब लोगों को मालूम है कि धुम्रपान करना अच्छा नहीं है उससे cancer होता है कुछ फायदा होता नहीं है लोगों मालूम है कि तंबा कुखाने से मुगा cancer हो सकता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में ये लोग suffer करते cancer से कुछ फायदा होता नहीं है वैसे सब मोटे लोगों को मालूम है कि वजन कैसे कम करना मगर उनका वजन कम होता नहीं है तो मालों के कुछ होता नहीं यह जो आदत लगी है यह subconscious mind में लगी हुई है यह subconscious mind का ऐसा है कि उसमें जाके वो आदत बैठ गई वो automatic automatic होते रहता है मतलब conscious mind का उसके उपर control ही नहीं है conscious mind चाहता है कि मैंने cigarette बंद करना चाहता है conscious mind चाहता है कि मैं तंबा कुण नहीं खाना चाहता है मगर वो वक्त आ गया कि subconscious mind इतना हवे हो जाता है कि वो automatic वो एक तो smoking करेंगा यह तंबा कुखाएगा अब इसके उपर इलाज का है इलाज है कि कुछ दवाईयां इसके उपर आई हुई है सिंथेटिक निकोटिन है जिसके गोलियां मिलती है जब जब तंबा कुखाने कि इच्छा होती है तो वो गोली चूजना मूह में रखके तो पांचछे गोली रोश्की लेते और धिरे धिरे उसकी मात्रा कम करते तो दुग्छे उसकी आदत चूट जाती है ही दूसरा है कुछ मेडिसीन से दवाईं यौन परोटें करक首先 फिर ल्हूंकश सिरित नाम की दवाई है अगर पॉझने से कुछ नहीं आधर छूट सकते है तब इस नेरो लिंग्विस्टिक ग्रंग्रां प्रोग्रामिंग आधरे सकती है और वैसे स्वासम्मोहन करके सेल्फ हिपनासिस या परसम्मोहन मतलब हेट्रो हिपनाडिजम करके यह आज़त छूट सकती है इसके लिए उस सीखना जरूरी है मेरे पास में काफी लोग आते रहते हैं और उन्होंने मतलब अपने उपर खुद के उपर कंट्रोल लाके यह दवाइं खाके या सम्मोहन सिखे या एनलपी टेर्णिंग सिखे अपने आपको सिगरेट से शराप से तंबाकू से दूर रखा है आपके आजोब आज में काफी सारे लोग होंगे कि जो सिगरेट के आदी होंगे तंबाको के उनका मतलब उनको तैंक वीडियो उनको शेयर करो और उनको मालूं पड़ा थो कि इसका इलाज है और वो ठीक हो सकते है तो ज़रूर आप सबस्क्राइब करो उनको शेयर करो करो. Thank you very much.